हेलो फ्रेंट्स तो आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं साइबर सिक्योरिटी की तो साइबर सिक्योरिटी के वारे में पताने से पहले आपको यह बताना चाहूंगा कि जो यह हमारा इंटरनेट है और जो हमारे काम है इंटरनेट से जोड़े हुए उनको एक सिक्यूरिटी कहीं न कहीं चाहिए होती है और उसके लिए हमारा बना है साइबर सेक्यूरिटी जी हाँ फ्रेंट्स आज की इस वीडियो में आपसे बात करने वाला हूँ कि आखरी साइबर सेक्यूरिटी होती क्या है और यह कैसे काम करती है हमारे जो इंटरनेट यूजर्स हैं उनके लिए तो फ्रेंट्स चलिए जानते हैं और समझते हैं कि आखरी साइबर सेक्यूरिट हो गए इन सभी के अंदर जो information होती है हमारी आज के इस time में उन सभी को एक protection provide कराती है cyber security और वो protection provide कराती है किसकी against वो protection provide कराती है हमारी जो miscellaneous attacks होते हैं hackers द्वारा किये जाते हैं उनके against तो friends अब यहाँ पर question आता है कि यह miscellaneous attacks क्या होते हैं तो friends मैं यहाँ पर आपको बताना चाहूंगा कि यह ऐसे attempts होते हैं ऐसी कोशिसे होती हैं कि जो जबड़चस्ति की जाती है जो hackers होते हैं उनके त्वारा और यह कोशिसे की जाती है हमारे digital devices पर जिनको हम अपने daily life में use करते हैं अपने data को अपनी information को access करने के लिए और इन कोशिसों के जरिये कई बार उनको hack कर लिया जाता है और उनके अंदर की जो information होती है किसी भी कह सकते हैं डिवाइस की जो information है या फिर उस device को damage कर दिया जाता है उस information को वहां से चुरा लिया जाता है, स्टील कर लिया जाता है और उस information को वो अपने profit के लिए यूज करते हैं किसी भी market के अंदर. तो friends यहाँ पर यह होते हैं miscellaneous attacks जो कि किये जाते हैं हमारे smart devices पर और इसके लिए बनाया गया है cyber security. Cyber security की help से जो हमारी आज information हमारे gadgets के अंदर है वो कहीं न कहीं secure है. आप आज banks में देख लीजिए जितने भी काम होते हैं वो सब computers पर होते हैं और जितना भी आपका information है इवन आपके अधार card की details हैं A to Z वो सभी कहीं न कहीं online save हैं computers के अंदर. तो इन जो information saved है इसको secure रखना एक cyber security का काम हो जाता है तो friends यहाँ पर मैं आपको एक अच्छा से example देकर बताता हूँ कि जो cyber security है वो हमारी जो government है किसी भी देश की government है उसको कहीं न कहीं बहुत ज़्यादा हद तक help करती है अब यह कैसे help करती है आपकी जो कह सकते organizations हैं बड़ी बड़ी आपके देश के अंदर आज हमारे देश के अंदर ले लिजिए आप Reliance Industries एक अच्छी खासी इंडस्ट्री है आप हमारे जो defense के हैं DRDO हो गया इनमें हमारे कह सकते हैं हमारे military से related research होती है आप कह सकते हैं जो हमारी commercial organizations हैं जो हमारे देश में business करती हैं यह सभी organizations अपने daily routine operations में इतना सारा data create करती हैं कि वो सारा data कह सकते हैं आप database के अंदर रखा जाता है तो friends यह जितना भी data होता है जितनी भी information होती है इस सभी को online store किया जाता है computers के अंदर servers के अंदर अब यह जो information है यह किसी भी देश के लिए इतनी important होती है कि अगर यह किसी के हाथ लग जाए तो उसके लिए बहुत ज़्यादा खतरना को जाता है तो ऐसे में यहाँ पर काम आती है हमारी cyber security अगर यहाँ पर cyber security काम नहीं करती है तो ऐसे में आपकी जितनी भी important information है किसी भी organization को ले सकते हैं जिसके अंदर daily operations होते हैं और उस organization की details को daily basis पर collect किया जाता है तो अगर cyber security वहाँ पर काम नहीं करती है तो वहाँ पर उस information को कहीं न कहीं चुराया जा सकता है आज के युग में जो data है या information है वो सबसे बड़ा दियार है उस information को use करके सबसे ज़्यादा फाइदा उठाया जा सकता है तो ऐसे में यहाँ पर cyber security काफी ज़्यादा एहम रो personal messages होते हैं मेरे passwords होते हैं मेरे bank details होती है उनको cyber security की help से कहीं न कहीं बचाया जा रहा है आज के इस टाइम में friends मैं hope करूंगा कि आपने मेरे चैनल को subscribe कर लिया होगा प्लीज चैनल को subscribe कर दें साथी जो bell icon है उसको दबादें ताकि जो हमारी आने वाली वीडियो में आप उनको miss ना करें तो friends चलते हैं और मिलते हैं अगली वीडियो में धन्यवाद